दोस्तों आप सभी का स्वागते Current Affairs फंडा की यूट्यूब चनल पर आपको दादू जैसे कि अपकमिंग डेस में बहुत सारे मेंस के examinations होने हैं और जनरली हर एक examinations में 5-6 मंत का Current Affairs पूछा आता है अगर मैं RRBPO की मात करूँ तो RRBPO में क्या होता है कि आप अगर regular basis पर last 4 मंत का Current Affairs at least आप कबर करके ही जाना बहुत पुराना Current Affairs rarely कई बार पूछा गया है कई बार 8 मंत पुराना Current Affairs भी मैंने IBPS की history में देखा है जो कि उन्होंने RRBPO, RRB Clinical के exam में पूछा है तो अभी मैं आपको recommend करूँगा कि आप लगबग last 6 मंत का Current Affairs बहुत बैतर तरीके से कर कर जाए अभी ये last 6 मंत के Current Affairs मिलेंगे कहां पर मैं आपको Current Affairs मंदा के app का link दे दे रहा हूँ बहाँ पर मैंने 6 मंत के Current Affairs अपडेट कर रखे हैं जिसमें आप previous days में move करो देखो August complete बहाँ पर पड़ा हुआ है और आप August से पीछे जाओ और लगबग 4-5 महिने आप cover कर लो क्योंकि ए examination जो है वो end में है इस मंत के तो ये जो मंत है आपका September इसके आपको दो week at least कर के जाने होंगे week 1 और week 2 और week 2 दोनों की वीडियो मैं current affairs मना के mobile application में जो हमारा GA booster package है इसमें मैं आपको RRB PO में इसमें मैं provide आपको करा दूँगा अब एक लोगों के मन में सवाल रहता है कि कितना कितना current affairs हमें cover करना है एक मन्त में तो बहुत सारी news हैं कैसे cover हो पाएंगी एक वीडियो में यहां पर आई बिटन पर ऊपर दे दूँगा जिसमें अभिशेक साथ ने explain आपको किया है कि एक मन्त के current affairs को हम कैसे one day में cover कर सकते हैं आप पूरे हथते में कोई भी एक या दो दिन निकाल दो जिसमें आप पूरे एक मन्त का current affairs बहुत बहुत बहुतर तरीके से revise कर सकते हो उसमें हमने पूरी जो strategy है ना वो यहां पर बताई है और यह बिल्कुल practical approach है यह भी आपको separate PDF file में provide करा रखा जिसमें आपका financial awareness और banking और economy की सभी की news के compilation वह है अब देखो आज कल current affairs बहुत बास्त है लेकिन 100% पूरा coverage possible नहीं है इसलिए हमने उसमें जो most important mcqs होते हैं को अपने cover करा रखा है सारे mcqs detail में हैं और एक-एक mcqs detail में दिया गया है तो अगर आप उनकी detail को अच्छे से पढ़ोगे तो आप किसी तरीकी questions को solve कर पाएंगे आज कल क्या होता है कि लोग आपको provide करा देंगे कि यह 400 mcqs हैं इनको करकर चले जाओ 2000 mcqs कर लो आपका काम हो जाएगा खाली mcqs पढ़ने से काम कभी नहीं हो पाएगा आपको क्या करना है detail analysis करना है देखो जब हम एक passage पढ़ते हैं तो उससे हम 10 अगर mcqs frame किया जाएंगे तो दस होग आप जवाब देदोगे लेकिन अगर मैं cable cable आपको 2-5 mcqs देदू तो आप उन 5 mcqs से cable factor की ही knowledge ले पाऊगे जो कि पाच mcqs से पाच लाई नहीं आपकी कबर हो पाएंगे बट हम क्या करते हैं कि एक mcq अगर discuss करते हैं तो इसका detail analysis बहुत ही दीप में हाँ पर करते हैं और अभी टीचर्स डे पर एक offer चलना है जिसमें आप के लिए हर एक कोर्स पर 10% आप वी मिलना है तो आप उसमें जो है इन्रोल कर सकते हैं और यह सारे जो courses करेंट अफेर्स पंडा के एप में प्रवाइट करा जा रहा है आप इसमें है भी डिसकाउंट सब्सक्राइब कर सकते हैं दूसरी चीज क्या है कि में से एक्जामनेशन को ध्यान में रखते हुए हम जो बैंकिंग अवेर्नेस है इसको भी बहुत बेतर तरीके से कवर करें यह भी आपको करेंट अफेर्स पंडा के आप में मिल जाएगा क्योंकि एक को डाउलोड करें बहां पर यह साइड में को डा रहा है यह आप अपलाई करेंगा आपको ऑफ़र में जो सारे कोर्से ना वो भी देखने को मिल जाएंगे और फिरी पीडिया फाइल है उनके लिए तो आप एक बार एप को डाउनलोड करके आप में आप एकसेस जरूर दे देख रहे हैं तो आप इस कोर्स का लाग उठाएं और अपने अच्छी प्रफेशन करें थैंक्यू सो मच है वागुड डिटो और फिर बजग इन गायर्ज अ